सवाल उठता है कि भाई कैटरेक्ट होता क्या है। एक्चुअल में कैटरेक्ट जो है वो आपकी आंखों के लेंस की बीमारी है। आपकी जो आंखों के लेंस सॉफ्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा रोशनी आसानी से आंखों के पीछे जाती है तो आपको साफ सुथरा दिखता है। कैटरेक्ट में जो आपके लेंस हैं, ये एक आंख का या दोनों आंख का, वहाँ पे जो है ये लेंस क्लाउडी हो जाता है, डेंस हो जाता है। आप ये मान सकते हैं कि भी थोड़ा सा थिक हो जाता है, और जिसकी वजह से आप कभी अगर देखेंगे किसी की आंख पे नज़र डाल के या रोशनी मार के आपको देखेंगे तो आपको आंख की जो पुतली है उसके चारों तरफ एक सफ़ेद घेरा सा दिखेगा। ये कैटरेक्ट की बहुत ही पक्की निशानी है या साइन है, इसी से कैटरेक्ट को देख के पहचाना जा सकता है। अब अगर देखिए आपको कैटरेक्ट हो गया तो अब क्या करें, क्या इसका इलाज चश्मे से हो जाता है? तो नहीं, इसका इलाज चश्मे से नहीं होता, क्योंकि आपका नंबर जल्दी जल्दी बदलता है। आप चश्मा बदल भी देते हैं तब भी आपको ठीक से दिखाई नहीं देता है, आपका विजन लगातार कमज़ोर होता जाता है। तो उसके लिए देखिए आपको कराने की ज़रूरत पड़ेगी कैटरेक्ट के लिए सर्जरी। जो cataract surgery है उसको कहते हैं फैको इमल्सिफिकेशन के नाम से जाना जाता है। जनरली इसको फैको के नाम से या आईओएल के नाम से भी जानते हैं। तो ये आई सर्जन करते हैं। आप अच्छी जगह ही कराएं ये सर्जरी, क्योंकि इसकी कई बार कॉम्प्लिकेशंस भी हो जाते हैं, जिसके बारे में बात आगे बात करूंगा। और ये कॉम्प्लिकेशंस तभी होते हैं जब आप प्रिकॉशंस ठीक से ना लें। तो मैं आपको इसके बारे में, यानी कि सर्जरी से पहले के क्या प्रिकॉशंस होता है और सर्जरी के बाद के क्या प्रिकॉशंस होते हैं, दोनों के बारे में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि सर्जरी का इंडिकेशन कब होता है। तो आपको देखिए, अगर आपका विज़न बहुत ही ज़्यादा धुंधला हो जाए या आपको जो डबल विज़न बहुत ज़्यादा दिखने लगे, आपको लिखने पढ़ने में या आपका जो डेली का काम है, आप जॉब जब करते हैं वो काम करने में अगर आपको परेशानी हो और धूप में रोशनी में आपको ज़्यादा चकाचौंध लगने लगे, तो फिर तो मान के चलें कि देखिए आपको कैटरेक्ट की सर्जरी करानी ही पड़ेगी। और आप ड्राइव करते हैं तब तो बहुत ज़्यादा रिस्की है, जब तेज़ रोशनी आंखों पे पड़ती है तो उस वक्त आपको कुछ नहीं दिखाई देता और एक्सीडेंट होने का खतरा बढ़ जाता है। तो ये अगर सारी आपको दिक्कतें होने लगी हैं, ये लक्षण आने लगे हैं, तो ये cataract surgery की क्लियर इंडिकेशन है। बहुत बड़ी सर्जरी नहीं होती है, मुश्किल से पाँच से दस मिनट का प्रोसीजर होता है, बट हाँ आपको इसकी तैयारी बहुत पहले से करनी पड़ती है। तो जब भी आपको ये लक्षण मिले, आप किसी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को, आँख के डॉक्टर को जाके दिखाएं, वो आपको कंफर्म करेंगे। कुछ एक दो जांच होती है वो जांच करेंगे और उसके बाद आप जब डॉक्टर को लगेगा कि हाँ आप सर्जरी के लायक ठीक है, तो आपको डेट दे दी जाएगी। जैसे ही आपको डॉक्टर सर्जरी की डेट दे देता है तो आपको ये कुछ प्रिकॉशन जो है वो रखनी चाहिए। सबसे पहली बात देखिए, आपको अगर कोई बीमारी है, आप डायबिटिक है, हाइपरटेंसिव है या किसी भी तरह की मेडिसिन लेते हैं, खासतौर से अगर आप ब्लड थिनर्स या एस्पिरिन जैसी टैबलेट्स लेते हैं तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दें। उसके साथ ही साथ देखिए, आप जब जाएंगे सर्जरी कराने के लिए तो आप ड्राइवर साथ लेके जाएं, गाड़ी खुद चला के ना जाएं, क्योंकि वापसी में आप खुद से ड्राइव नहीं कर पाएंगे।
और दूसरी बात जो है, जो भी आपका प्रिस्क्रिप्शन दिया है डॉक्टर ने, हो सकता है आपको कुछ दवाइयाँ पहले ही दे दी हो खाने के लिए कि भी आप ये दवाइयाँ खा के आएंगे, ये ड्रॉप्स आप आँख में डाल के जाएंगे, तो उस प्रिस्क्रिप्शन को ज़रूर फॉलो करें, उसको बिल्कुल भी ना छोड़ें। प्रेफर्ड है कि आप खाली पेट ही जाएं। अब आप देखिए क्लिनिक पहुंच गए, सर्जन से मिल गए, सर्जन ने आपका सर्जरी कर दिया। आप देखेंगे बहुत समय नहीं लगेगा, आपको हार्डली दो से तीन घंटे में ही छुट्टी मिल जाती है। अब जब आप घर आएंगे देखिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपको अपनी आँख को बचा के रखना होता है कई सारी चीज़ों से। ये पोस्ट सर्जरी के जो है प्रिकॉशंस हैं। सबसे पहली चीज़, आपको सन ग्लासेस ले लेने चाहिए, यूवी रेज आपकी आंखों पे ना पड़े। दूसरी बात, आपकी आंख के अंदर कोई भी गंदगी, धूल मिट्टी ना जाए और पानी बिल्कुल भी ना जाए, तो आप ना नहाएं बिल्कुल भी। और अगर आपको नहाने की इच्छा भी है तो आप यहाँ से नीचे नहाएं और ऊपर पानी बिल्कुल भी ना पड़े। अगर आपको मुंह धुलना है तो सिर्फ वेट वाइप से आप फेस को साफ कर दें, सीधे पानी बिल्कुल भी आंखों पे ना मारें, फेस पे पानी ना मारें, क्योंकि अगर आंखों में पानी चला गया तो इन्फेक्शन होने का खतरा है और फिर आंख की रोशनी पूरी तरीके से जाने का भी रिस्क बढ़ जाता है। डॉक्टर कुछ कवरे कवर देते हैं आंख पे लगाने के लिए, सो दैट आप उसको लगा के रखें, कोई धूल मिट्टी इसके ना जाएगी और आंख आपकी प्रोटेक्ट रहेगी। आई प्रोटेक्टर दे देते हैं लगाने के लिए, उसको ज़रूर लगाएं और रात को सोते समय ज़रूर लगाएं। जब जब डॉक्टर ने जो जो ड्रॉप्स जिस फ्रीक्वेंसी पे आपको बताई हैं उनको ज़रूर डालें और जो भी आपको दवाइयाँ खाने की दी हैं उसमें कुछ एंटीबायोटिक्स हो सकते हैं, कुछ पेन किलर्स हो सकते हैं और भी कुछ दवाइयाँ होती हैं, उनको ज़रूर खाएं, बिल्कुल भी उनका नागा ना करें। आंखों को रगड़ने से बचें, आंख को बिल्कुल भी ना रगड़ें और डायरेक्ट हाथ से ऐसे आंख को टच ना करें, उससे भी इन्फेक्शन लगने का खतरा बढ़ जाता है। आई प्रोटेक्टर ज़रूर पहनें और बाहर जाएं तो सन ग्लासेस पहन के ही जाएं। ये सिंपल कुछ प्रिकॉशंस है, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको कोई भी कॉम्प्लिकेशंस या रिस्क नहीं आएंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि cataract surgery के बाद अगर आपने सावधानियां नहीं बरती या अगर कोई कमी रह जाती है तो फिर इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं, सर्जरी के बाद आपको किन किन प्रॉब्लम्स और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सबसे बड़ा खतरा होता है देखिए सर्जरी के बाद इन्फेक्शन का, तो इसलिए आपकी आंखों को बचा के रखना होता है इन्फेक्शन को फैलने से। किसी भी तरह की गंदगी, धूल मिट्टी, हाथ से टच करना आंखों को, या ड्रॉप भी जब आप डालते हैं तो आपकी टिप, हाथ की टिप भी उसके टिप पे टच ना हो, उसको आप सीधे खोलें और ऐसे डालें और फिर उसका कैप टाइट करके रख दें। तो इन्फेक्शन होने से अपनी आंखों को बचा के रखना पड़ेगा। दूसरा कॉम्प्लिकेशन होता है कई बार आंखों में सूजन आ जाती है जिसको इन्फ्लामेशन कहते हैं, आंख में रेडनेस आ सकती है। कई बार ये कुछ दवाइयाँ जो आप डालते हैं उनसे भी आ सकती है। तो अगर आपको ऐसा लगे कि आंख में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, आंख सूज गई है या आंख में रेडनेस आ गई है, तो फ़ौरन अपने डॉक्टर को बताएं, ये इन्फ्लामेशन के साइन होते हैं। तीसरा एक कॉम्प्लिकेशन होता है पोस्टीरियर कैप्सूल ऑसिफिकेशन, जिसको हम पीसीओ के नाम से भी जानते हैं। तो लेंस का जो पिछला हिस्सा है वो क्लाउडी हो जाता है, हालांकि ये ठीक हो जाता है कुछ दवाइयों से या फिर लेज़र एक प्रोसीजर होता है उसके करने से ये ठीक हो जाता है। बट ये अगर आपको धुंधलापन, हालांकि कुछ दिनों तक रहेगा, आपको हफ्ते भर तक आपको धीरे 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 ही दिखना शुरू होता है और हफ्ते दस दिन के बाद आपको नॉर्मल विजन आता है। लेकिन उसके बाद भी अगर आपको विजन क्लाउडी लगे, नहीं दिख रहा है, अभी भी दिक्कत है, विजन ठीक से नहीं इंप्रूव हुआ है, तब भी आप अपने ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को, डॉक्टर को जाके ज़रूर दिखाएं, सो दैट सही समय पे सही इलाज किया जा सके।
और कई बार रेटिना में अगर स्वेलिंग आ जाती है, रेटिना आँख के पीछे की तरफ का हिस्सा होता है, तो इस सर्जरी के बाद अगर कॉम्प्लिकेशन होते हैं तो रेटिनल डिटैचमेंट भी हो सकता है, जो एक गंभीर समस्या है। उसके लिए भी फिर एक सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। डॉक्टर उसका इलाज कर देते हैं, लेकिन ये कॉम्प्लिकेशन थोड़ा महंगा पड़ जाता है क्योंकि इसके लिए फिर से आपको एक अलग सर्जरी करानी पड़ सकती है। आप अपने बुजुर्गों का, माँ बाप का ख्याल रखें, अगर उनको लक्षण आते हैं तो उनको इस वीडियो को ज़रूर दिखाएं और समय रहते सही समय पे इसका आप इलाज करा लें। बहुत महंगा इलाज नहीं होता है। बड़े शहरों में भी एक आँख की सर्जरी डिपेंडिंग ऑन आप कौन सा लेंस लगाना चाहते हैं, आप तीस पैंतीस हज़ार से लेकर पचास साठ हज़ार तक बहुत अच्छे से सर्जरी हो जाती है। छोटे शहरों में या कम कीमत के लेंस लगाएं तो दस बारह हज़ार में भी सर्जरी हो सकती है, अब डिपेंडिंग ऑन कि आप किस तरह का लेंस चूज़ करते हैं। तो अगर वीडियो देखे आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर लें, अगर पसंद आया हो तो लोगों को शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो that इस तरह के हेल्थ इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलते रहे। Thank you, धन्यवाद।